हेलो बच्चों, हमारा क्वेश्चन है assertion when height of a tube is less than liquid rise in the capillary tube, the liquid does not overflow. Reason है product of radius of meniscus and height of liquid in the capillary tube always remains constant. तो क्वेश्चन में हमारा ये है कि अगर हमारी हाइट ऑफ ट्यूब की लेंथ कम हुई तो वाटर ओवरफ्लो नहीं करता है। चलिए देखते हैं। हाइट का फॉर्मूला होता है बच्चों two T upon R rho G. अगर हम इसको ऐसे लिख दें H into R two T upon rho into G. बच्चों टी है सरफेस टेंशन, ये है डेंसिटी ऑफ फ्लूइड और जी है constant, means H into R ये हमारा कांस्टेंट है। अब बच्चों होता क्या है कि जब हमारा फ्लूइड की हाइट इंक्रीज करने लगती है तो क्या होगा, ये आर हमारा डिक्रीज, और अगर ये डिक्रीज करेगा ये हमारा आर इंक्रीज होने लगता है। मीन्स इसका जो प्रोडक्ट है वो क्या होगा, हमेशा कांस्टेंट। तो अगर हाइट बढ़ती है बच्चों तो आर हमारा कम होने लगेगा, और अगर हाइट डिक्रीज होती है तो आर इंक्रीज करने लगेगा, और ये आर है रेडियस ऑफ meniscus. मीन्स ये तो ट्रू है। अब होता क्या है कि जब हमारा फ्लूइड ओवरफ्लो होने लगता है, मीन्स उसकी हाइट ज़्यादा हो जाती है और इसकी हाइट कम, तो बच्चों रेडियस उस meniscus का इंक्रीज करके उसे कांस्टेंट बना देता है और ओवरफ्लो नहीं होने देता है। आप ऐसा सोच सकते हैं कि इसकी अगर हाइट कम हुई तो रेडियस फ्लैट हो जाता है, मीन्स इसका रेडियस क्या होगा बच्चों, फ्लैट हो जाएगा। हमारा जो सरफेस होगा meniscus का वो फ्लैट हो जाएगा और हमारा वाटर ओवरफ्लो नहीं होगा। ये हमारा ट्रू स्टेट। तो दोनों ही हमारे ट्रू हैं, both assertion and reason are true and the reason is the correct explanation of assertion. First option is correct. I hope बच्चों कि ये इजी सा क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। Thank you.